हेलो फ्रेंड्स, तो आज है डे थ्री और आज अभी अभी मैं सो कर उठी हूँ। थोड़ी देर पहले ब्रश किया है और अब जाने वाली हूँ मैं ब्रेकफास्ट करने। और ब्रेकफास्ट के बाद हम लोग रेडी होंगे और रेडी होने के बाद आज का प्लान है हम लोग का Isha foundation जाने का। तो यहाँ से कैसे जा रहे हैं सारी चीज़ें शेयर करूँगी आपको। और Isha foundation पहुँचने के बाद आपको सारा वहाँ का अपडेट देने वाली हूँ, कैसे जाना है, किस तरीके से जाना है, कौन-कौन से वेज़ है। Isha foundation यहाँ से थर्टी किलोमीटर दूर है और आप यहाँ से सिटी बस से भी जा सकते हैं। यहाँ से फोर्टीन डी करके एक बस है वो जाती है। आप ऑटो या कैब बुक कर सकते हैं पूरे दिन के लिए, या वो भी जाती है। तो तीनों ऑप्शन है, आप जा सकते हैं तीनों ऑप्शनों के थ्रू।
कल डे टू में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी तो हम लोग तो कल कल कहीं भी कवर नहीं कर पाए, बस शाम को थोड़ा बहुत लोकल साइट सीन बस किया था।
ब्रेकफास्ट करने हम लोग को अभी फिफ्थ फ्लोर पे जाना है और ब्रेकफास्ट ख़त्म करने के बाद जल्दी जल्दी नहाना है, रेडी होना है और यहाँ से निकलना है। आज सोच रही हूँ तीन चीज़ें कवर करनी है, तो let's see हो पाता है कि नहीं। तो मैं मिलती हूँ आपसे।
तो हमें लग रही थी बहुत जम के भूख और हम भुक्कड़ों की तरह बिल्कुल नाश्ते पे टूट पड़े। तो हमारा जो हमने जो होटल बुक किया था उसमें ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड था और ब्रेकफास्ट यहाँ पर बफेट सिस्टम रहता है जिसमें डोसा, आपका ब्रेड, पूड़ी, सब्जी, वो जूस, चाय, बहुत सारे ऑप्शंस थे। तो हमने पेट भर के ब्रेकफास्ट कर लिया था ताकि हमको लंच ना करना
और ब्रेकफास्ट हमारा फिनिश हो गया है, अब हम जा रहे हैं और अब हम नहाएंगे, रेडी होंगे और Isha foundation के लिए निकलेंगे। तो ऐसे ही मैं आपके साथ धीरे धीरे सारी जर्नी आपके साथ शेयर करती रहूँगी, कैसे जा रहे हैं, क्या है। पहले हमने सोचा था बस से जाएंगे, बट अभी हमने डिसाइड किया हम कैब करेंगे, क्योंकि बस जगह जगह रुकते हुए जाएगी तो काफ़ी टाइम लेगी।
और जब नाश्ते के बाद हमने डिसाइड किया कि हमको कैब ही कर लेना चाहिए क्योंकि हमको ऑलरेडी साढ़े दस हो चुके थे, तो हमने रिसेप्शन पे फ़ोन घुमाया और हमने अपने लिए कैब बुक की। कैब जो थी वो हम लोगों ने बुक की थी ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ में और कैब हमारी आ गई थी। कैब में हम बैठ चुके थे, हमारी जर्नी स्टार्ट हो गई थी। Isha foundation जाने के पहले हमने एक दूसरी प्लेस जो है कवर करना था, तो कहाँ जा रहे हैं ब्लॉग पे बने रहिए, आपको पता चल जाएगा। तो हमने कवर किया था मरुदमलाई टेम्पल फर्स्ट, और Isha foundation से आते टाइम हमें अंधेरा हो जाता तो हमने पहले ये कवर किया था। यहाँ की काफ़ी मान्यता है, यहाँ पर मुरुगन जी स्वामी जी का ये बहुत बड़ा टेम्पल है। अगर आप कोयम्बतूर आते हैं तो इस टेम्पल पे विज़िट ज़रूर करिएगा।
और यहाँ पर बहुत ही लंबी लाइन लगी हुई थी, तो पहले हम लोगों ने परिक्रमा कर लिया था मंदिर का और उसके बाद फिर यहाँ पर लाइन पे खड़े होकर हम लोग को वेट करना पड़ गया था। 25 मिनट हम लोगों ने वेट किया था, उसके बाद हमें दर्शन हो गए थे। तो मस्ट विजिटिंग प्लेस में से एक है ये टेंपल, ज़रूर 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 जाइएगा अगर आप कोयम्बतूर आते हैं तो। और सी द व्यू, मैं आपको टेंपल के ऊपर से ये पूरा नीचे का व्यू दिखा रही हूँ, कितना अच्छा लग रहा है, चारों तरफ सिर्फ हरियाली ही हरियाली है। और इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी Isha foundation के लिए। और हाफ एन आवर जर्नी करने के बाद फाइनली हम Isha foundation पहुंच चुके हैं। तो सबसे पहले Isha foundation जाने के बाद हमने अपना मोबाइल वगैरह सबमिट किया, बिकॉज़ मोबाइल फ़ोन अलाउड नहीं था अंदर। तो हम लोग को लॉकर मिल जाता है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहता है, आपको वहाँ से टोकन मिल जाएगा, आप वहाँ पर अपना जो भी है मोबाइल वगैरह सबमिट करिए, टोकन लीजिए और अंदर जाइए, एक्सप्लोर करिए। वहीं अंदर तीन से चार घंटे कैसे चले जाएंगे पता भी नहीं चलेगा। तो वहाँ पर आपको कुंड में पहले नहाना होता है, तो लड़कियों के लिए चंद्र कुंड है और लड़कों के लिए सूर्य कुंड है, दोनों सेपरेट सेपरेट है। तो आप लोग ये ऑप्शनल है, आप नहाना चाहो नहीं नहाना चाहो। नहाने के बाद फिर आप आदि लिंगम में जाके आप ध्यान कर सकते हैं। आउटसाइड भी प्लेसेस है, आप वहाँ योग कर सकते हैं, बैठ सकते हैं। और वहाँ पर बहुत सारी शॉपिंग शॉप्स हैं, तो आप वहाँ से कुछ अगर ख़रीदना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं, क्लॉथ वगैरह या फिर खाने पीने का भी ऑप्शन है वहाँ पर। तो आप पर्स अलाउड रहता, पर्स पर्स लेकर जा सकते हैं अंदर। उसके बाद बाहर आने के बाद फिर हम लोगों ने अपना मोबाइल पर्स लिया और और Adiyogi शिवाजी स्टेचू के दर्शन करने चले गए। तो वो वहाँ से दो किलोमीटर अप्रॉक्सीमेट पड़ता है, तो आप वहाँ से बैलगाड़ी भी ले सकते हो और वहाँ पर बैलगाड़ी ऑप्शन रहता है जिसकी टिकट पर हेड टेन रुपीज़ रहती है, सिर्फ जाने का, और लौटने के टाइम पे अगेन आपको टिकट लेनी पड़ती है। टिकट काउंटर वहाँ पर बने रहते हैं, तो टेन रुपीज़ ही चार्जेस है। तो जाने आने मतलब टोटल वन पर्सन का ट्वेंटी रुपीज़ लगता है। तो उसके बाद फिर हम लोगों ने शिव जी के दर्शन किए और वहाँ पर savesoil का कैंपेन चल रहा था तो उसमें भी पार्टिसिपेट किया। और उसके बाद ऑलरेडी अंधेरा हो गया था हम लोगों को, तो वहाँ से रिटर्न होने के बाद फिर हम लोगों ने अपनी कैब बुलाई और कैब से फिर हम वापस अपने होटल की तरफ मतलब कोयम्बतूर के साइड जाने लगे। बीच में हम लोगों ने स्नैक्स वगैरह के लिए गाड़ी रोकी थी हाफ एन आवर के लिए, तो थोड़ा बहुत स्नैक्स किया और देन उसके बाद फिर हम होटल चले गए। और रात का डिनर हम लोगों ने होटल में ही किया था। होटल पहुंचते पहुंचते हम लोगों को ऑलरेडी नौ बज चुके थे। तो और होटल का जो रेस्टोरेंट एरिया है वो भी ग्यारह बजे बंद हो जाता है, तो एनी how हम लोगों ने फ़ोन से ही ऑर्डर कर दिया था। और फ़ोन से ऑर्डर करने के बाद और ये जो प्लेस आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग चाय नाश्ते और थोड़ा बहुत स्नैक्स के लिए बीच में रुके थे होटल पहुँचने के पहले। अब फाइनली हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। सोमेश को एक डॉगी देख रहा था तो सोमेश अगेन होटल वहाँ पर गए शॉप पे और वहाँ से एक पैकेट बिस्किट खरीदी और इस डॉगी को दिया। फाइनली हम लोग अपने होटल पहुँच चुके हैं। तो होप आप लोगों ने आज का ब्लॉग एंजॉय किया हो। एंजॉय किया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही ब्लॉग मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँगी। और अब मैं ब्लॉग यहाँ पर एंड कर रही हूँ। तब तक के लिए मैं चलती हूँ। कोई भी क्वेरी हो related to Coimbatore Isha foundation, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए मैं चलती हूँ। Bye bye.